नमस्कार, मैं काजल मिश्रा, स्वागत है आपका N1Live पर। नजर डालते हैं देश की मुख्य खबरों पर। छत्तीसगढ़ विधानसभा चुनाव को लेकर कांग्रेस इस बार हर कदम रख रही है फूंककर। पार्टी के उम्मीदवारों की दूसरी लिस्ट में देखने को मिला इसका जीता जागता उदाहरण। कांग्रेस ने चुनाव के लिए जब उम्मीदवारों की जारी की लिस्ट तो 20 प्रतिशत विधायकों के चेहरे पर छा गई मायूसी। कांग्रेस की दूसरी लिस्ट में पार्टी के 10 विधायकों का नहीं था नाम, जिसके बाद इनमें से कई विधायकों ने निर्दलीय चुनाव लड़ने का भी कर दिया ऐलान। तेलंगाना में विधानसभा चुनाव के लिए प्रचार करने पहुँचे केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने राज्यों के विधानसभा चुनाव में सांसदों को उतारे जाने को लेकर पार्टी की घबराहट के आरोपों पर दी है सफाई। राजनाथ सिंह ने दिया बयान कि यह बीजेपी की है अनोखी खूबी की पार्टी में हर स्तर के नेता समाज और देश निर्माण के लिए हर तरह की चुनौती को स्वीकार करने के लिए रहते हैं तैयार। आम आदमी पार्टी ने भारत निर्वाचन आयोग को पत्र लिखकर छठ पूजा के मद्देनजर छत्तीसगढ़ विधानसभा चुनाव के दूसरे चरण की तारीख को पुनर्निर्धारित करने का किया अनुरोध। आपने चुनाव आयोग को लिखे अपने पत्र में दूसरे चरण के मतदान की तारीख 17 नवंबर से बदलकर 25 नवंबर करने का दिया है प्रस्ताव। 20 अक्टूबर को शाम 6 बजे बीजेपी ने केंद्रीय चुनाव समिति की बुलाई है बैठक। इस मीटिंग में राजस्थान, मध्य प्रदेश और तेलंगाना के उम्मीदवारों के नाम पर होगी चर्चा। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने इजराइल और आतंकी संगठन हमास युद्ध पर राकांपा अध्यक्ष शरद पवार के बयान की की है निंदा। केंद्रीय मंत्री ने दिया बयान कि शरद पवार जैसे वरिष्ठ नेताओं को यह समझना चाहिए कि राष्ट्रहित और राष्ट्रीय सुरक्षा से बढ़कर नहीं है कुछ, कभी भी राजनीतिक विचारों से नहीं होनी चाहिए प्रभावित, इस पर होनी चाहिए आम सहमति। 15 नवंबर के आसपास पिछड़ा वर्ग जाति जनगणना शुरू करेगी आंध्र प्रदेश सरकार। राज्य के मंत्री श्रीनिवास वेणुगोपाल कृष्णा ने कही यह बात। राज्य में लगभग एक सौ उनचालीस पिछड़े वर्ग की है जातियां और इन समुदायों के लोग अपनी संख्या बल से हैं अनजान। भारत की पहली रैपिड रेल जल्द ही पटरी पर दौड़ने को है तैयार। दिल्ली गाजियाबाद मेरठ आरआरटीएस कॉरिडोर के 17 किलोमीटर लंबे पहले हिस्से पर रैपिड रेल की होने वाली है शुरुआत। 20 अक्टूबर को उत्तर प्रदेश के साहिबाबाद रैपिड एक्स स्टेशन पर प्राथमिक खंड का उद्घाटन करेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। उद्घाटन के एक दिन बाद 21 अक्टूबर से यह आम जनता के लिए हो जाएगा शुरू। त्योहारों का सीजन हो चुका है शुरू। इस सीजन में घर जाने के लिए लोगों को किसी भी समस्या का ना करना पड़े सामना, इसको लेकर रेलवे ने कर ली है तैयारियां। रेलवे ने यात्रियों की सुविधा को देखते हुए 34 विशेष ट्रेनों की की है शुरुआत। ये विशेष ट्रेनें 18 अक्टूबर से 11 दिसंबर के बीच करेंगी 377 यात्राएं। अब उत्तर क्षेत्र में यात्रा करने वाले यात्री बिना किसी चिंता के जा सकते अपने गंतव्य तक। हिमाचल में मौसम विज्ञान विभाग ने दी जानकारी कि आगामी 22 और 23 अक्टूबर को हिमाचल में फिर से सक्रिय हो सकता है पश्चिमी विक्षोभ, जिसके चलते प्रदेश के ऊपरी इलाकों में देखने को मिल सकती है बारिश और बर्फबारी। वहीं 22 अक्टूबर को धर्मशाला के मैदान में न्यूजीलैंड और भारत के बीच क्रिकेट वर्ल्ड कप का होना है मैच और खराब मौसम इस मैच का भी खराब कर सकता है मजा। देश के कई राज्यों में हो रही बारिश और पहाड़ी राज्यों में सीजन की पहली बर्फबारी से ठंड का होने लगा एहसास। बीते दिन राजधानी दिल्ली समेत कई राज्यों में हुई बारिश और तेज हवाओं के कारण सुबह और शाम में हल्की ठंड का होना शुरू हो गया एहसास। हालांकि दिन भर शुष्क मौसम का देखने को मिल रहा है दौर। तो ये थी देश की अब तक की मुख्य खबरें। ऐसी तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए।